samsankhya और विषम संख्या को विस्तार से बताया गया है। तो देखिए। हेलो गाइस, मैं हूं पप्पू और आप सबको क्लियर करने वाला हूं सम संख्या। ओके, ये जो सम संख्या है ये आखिर है क्या, तो आइए इसको अब हम समझ ही लेते हैं। गाइस आप सबको क्लियरली दिख रहा है सम संख्या। ओके, इसे इंग्लिश में कहते हैं इवेन नंबर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं परिभाषा मैंने लिख रखा है कि जो भी संख्या में दो से पूरा पूरा भाग लग जाए उसे ही कहते हैं सम संख्या। परिभाषा इतना आसान है कि आप समझ सकते हैं। परिभाषा क्या कह रहा है कि जो भी संख्या में दो से पूरा पूरा भाग लग जाए उसे सम संख्या कहते हैं। गाइज यहाँ पर जैसे में आप देख पा रहे हैं दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस बाईस चौबीस छब्बीस अट्ठाईस तीस और चालीस। गाइज ये सब क्या है? ये सब हमारे सम संख्या है। इसलिए सम संख्या है क्योंकि यहाँ पर ये सब में अगर हम भाग लगाएंगे दो से ना, तो ये आसानी से पूरा पूरा कट जाएंगे। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर हम ले लेते हैं बारह। अब बारह में हम जैसे ही यार दो से भाग लगाएंगे तो यार ये आसानी से कट जाएगा, दो छक बारह। तो आप इसे आसानी से समझ सकते हैं। तो जिसमें दो से पूरा पूरा भाग लग जाएगा उसे ही कहेंगे सम संख्या। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सब संख्या क्या है, सम संख्या है। ओके, और गाइज यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, अगर आपसे पूछ दिया जाए कि ये जो संख्या है इस तरह का हम यहाँ पर दे रहे हैं, अब इसको देखकर आप बताइए कि ये सम संख्या है कि नहीं, तो क्या आप बता पाएंगे कि ये सम है कि नहीं? जी हाँ, आप उस समय घबरा जाइएगा। तो आपको मैं एक ट्रिक देता हूँ। ट्रिक क्या है, यहाँ पर मैंने लिख रखा है शॉर्ट ट्रिक। ट्रिक है कि किसी भी संख्या का इकाई अंक में जीरो, दो, चार, छः और आठ अगर रहेगा तो उसे आप समझिएगा कि वो हमारा क्या है, सम संख्या है। तो यहाँ पर इकाई अंक में क्या दिख रहा है आपको, इकाई अंक में जीरो, दो, चार, छः, आठ दिख रहा है। तो भाई साहब इकाई अंक में यहाँ पर नौ है, इसलिए ये हमारा क्या है, सम संख्या नहीं है। तो गाइज सम संख्या को पहचानने का यही ट्रिक है कि लास्ट में अगर जीरो, दो, चार, छः, आठ रहेगा तो उसे हम कहेंगे सम संख्या। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर आप समझिए ये क्या है हमारा, अब ये हमारा सम संख्या है, इसलिए क्योंकि अंतिम में हमारा क्या है, जीरो है, यानी इकाई अंक हमारा जीरो है, इसलिए हमारा सम संख्या होगा। यहाँ पर मैंने शॉर्ट ट्रिक लिख रखा है, अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोकिए और आसानी से लिखिए। अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीख मिला हो तो यार इस वीडियो के लिए एक लाइक कर देना। यहाँ पर आप सबको क्लियरली दिख रहा होगा विषम संख्या, ठीक है, इसे इंग्लिश में कहते हैं odd number, ठीक है। और आगे मैंने लिख रखा है कि जो भी संख्या में दो से पूरा पूरा भाग न लगे उसे ही कहते हैं विषम संख्या। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं एक, तीन, पाँच, सात, नौ, ग्यारह, तेरह, पंद्रह, सत्रह, उन्नीस, इक्कीस, तीस और अनंत तक। अनंत तक कहने का मतलब ये है कि ये आगे और बढ़ सकता है, तेईस के आगे और हम पच्चीस भी ले सकते हैं।
तो यहाँ पर ये जो संख्या आपको दिख रहा है ये हमारे विषम संख्या है। क्यों? क्योंकि इन सब में अगर हम भाग लगाएंगे ना तो ये सब पूरा पूरा नहीं कटेंगे। जैसे यहाँ पर आप गौर कीजिए, यहाँ पर हम ले लेते हैं एग्जाम्पल के लिए तीन। अब तीन में हम जैसे ही दो से भाग लगाते हैं तो दो एकम दो यहाँ पर हो जाएगा। अब ऐसे करेंगे तो एक बच जाएगा और एक बच जाएगा तो ये से भाग लगाएंगे तो यहाँ पर ये कम है तो नहीं कटेगा। यहाँ पर हम पॉइंट देकर लिखना पड़ेगा तो भाई साहब दशमलव में यहाँ पर ये आंसर आ जाएगा, दशमलव में ये कट जाएगा। तो हमें दशमलव में नहीं काटना है, ऐसे ही काट देना है पूरा पूरा। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि दो से ये तीन नहीं कट रहा है, यानी तीन हमारा क्या है, विषम संख्या। तो दो से जिस भी संख्या में हम भाग लगाएंगे अगर वो पूरा पूरा नहीं कटेगा तो उसे ही हम कहेंगे विषम संख्या। तो यहाँ पर ये सब में हम भाग लगाएंगे ना तो ये नहीं कटेंगे, ठीक है। तो ये सब हमारे क्या है, विषम संख्या है। और अगर आपसे पूछ दिया जाए कि यहाँ पर ये जो संख्या है इस तरह की, आप ये बताइए कि ये हमारे विषम संख्या है कि नहीं, तो आप नंबर देखकर आप बता सकते हैं। आप क्या कीजिएगा कि दो से भाग लगाइएगा, तो दो से भाग लगाएंगे ना तो ज़्यादा हमें देर हो जाएगा। तो विषम संख्या को पहचानने के लिए एक मैंने ट्रिक लिख रखा है, वो यहाँ पर आप ध्यान दीजिए। ट्रिक क्या है यहाँ पर समझिए। यहाँ पर मैंने ट्रिक लिख रखा है शॉर्ट ट्रिक, और यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो भी संख्या के इकाई अंक में एक, तीन, पाँच, सात, नौ अगर आपको देखने को मिलता है तो वो समझिए हमारा क्या है, विषम संख्या। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर हम लिख दे रहे हैं ये, ये और ये। आप देखकर बताइए कि ये विषम संख्या है कि नहीं। तो विषम संख्या के लिए मैंने क्या कहा है कि दो से आप भाग लगाइए, अगर दो से नहीं कटेगा पूरा पूरा तो उसे हम कहेंगे विषम संख्या। तो आप भाग लगाइएगा तो आपको लेट हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर पहचानने के लिए मैंने ट्रिक क्या रख दे रखा है कि जिसके अंत में एक, तीन, पाँच, सात, नौ हो वे हमारे विषम संख्या होंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इसके अंत में यानी सात हमारा क्या है, ये इकाई अंक है, ठीक है। इसको अंत में हमारा देखिए तो क्या है, यहाँ पर जो संख्या है ये संख्या में से कोई है, तो यहाँ पर जो संख्या है यहाँ वाला कोई ना कोई है। तो भाई साहब यहाँ पर सात है, यानी ये हमारा क्या है, ये विषम संख्या, ठीक है। तो यहाँ पर एक और एग्जाम्पल हम लेते हैं। आप बताइए ये, ये, ये और ये, यहाँ पर आप बताइए ये, अब ये हमारा विषम संख्या है कि नहीं, आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए। और विषम संख्या में बस आपको यही ख्याल रखना है कि दो से अगर पूरा पूरा नहीं कटेगा तो उसे ही कहेंगे हम विषम संख्या। तो विषम संख्या के बारे में अगर अभी भी आपको कोई डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, बने रहिए और जुड़े रहिए। हो सके तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा।